ABPS NEWS.
नमस्कार, ABPS न्यूज़ में आपका स्वागत है और गांव की चर्चा हमारी आज भी जारी है। आज हमारे साथ हैं भारतीय जनता पार्टी के इटावा सदर से विधायक सरिता भदौरिया जी, जिनसे हम बात करेंगे कि गांव को क्या चीज़ चाहिए और इस समय मौजूदा हालात गांव में क्या है। विधायक जी, आपका स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
Thank you.
हम ये जानना चाहते हैं कि जब आप गांव में गए होगे तो आपको कैसा महसूस हुआ कि आज गांव की स्थिति क्या वही होनी चाहिए जो हमारे बुजुर्गों ने सपना देखा?
देखिए, हमें बड़ी प्रसन्नता हो रही है कि आज भारतीय जनता पार्टी की सरकार गांव में जो हमारा दीनदयाल उपाध्याय जी का कंसेप्ट था कि गांव की हर झोपड़ी में दीपक जलना चाहिए, और उस कंसेप्ट को लेकर आज भारतीय जनता पार्टी चल रही है। मुझे लगता है कि गांव में जो उन्होंने हाट की योजना बनाई है, अभी मैंने स्वयं कई बाज़ारों का, हाट बाज़ारों का उद्घाटन किया है। गांव स्तर पर, न्याय पंचायत स्तर पर, हर न्याय पंचायत में एक एक बाज़ार हमारी सरकार ने बनाने की बड़ी उपलब्धि की घोषणा की है। और उसके बाद हमारी सरकार ने कहा है कि हमारे गांव को वो देंगे जो गांव की मूलभूत आवश्यकता है। जैसे कि हर गांव में जानवर होते हैं तो एक पशु चिकित्सालय न्याय पंचायत स्तर पर होना चाहिए। गांव में इस समय गाय की समस्या है, क्योंकि पहले की सरकारों में तो गाय कट जाती थी, लेकिन माननीय योगी जी की सरकार में ऐसा नहीं हो रहा है। उन्होंने सबसे पहले प्राथमिकता पर कट्टी खाने बंद किए। तो आज गांव में एक गौ सदन के नाम से जो हमारी ग्राम पंचायत की भूमि थी, जो गौ सदन की भूमि थी, उसको खाली करवाने का, गौचर भूमि को खाली करवाने का काम चल रहा है। हमारी सरकार उस सारी भूमि को खाली करवा कर उस पर गौ सदन के नाम से एक बड़ी गौशाला बनाने जा रही है, जिसमें कंपोस्ट खाद और तमाम गाय के मूत्र से और जो भी औषधियाँ, क्योंकि गाय का तो रोम रोम औषधि के लिए प्रयोग में आ सकता है, और उसको बनाकर सरकार गाय की उपयोगिता को अपने अमल में लाएगी। मुझे लगता है कि गांव में स्वास्थ्य की व्यवस्था ठीक से होनी चाहिए, शिक्षा की व्यवस्था ठीक से होनी चाहिए। हमारी सरकार ने आज अपने बजट में तिरसठ हज़ार दो सौ तेरह करोड़ रुपया, मुझे लगता है कि सर्वाधिक धन शिक्षा के लिए इस बजट में दिया है। क्योंकि अगर हम शिक्षित नहीं होंगे, जब पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया। इसलिए आज सर्वाधिक नौजवानों वाला जो उत्तर प्रदेश है, उसमें शिक्षा की आवश्यकता है, उसमें स्वास्थ्य की आवश्यकता है और उसमें संस्कारों की आवश्यकता है। जैसे कि हमारी योजनाएं तो केंद्र सरकार की हैं, लेकिन मुझे लगता है कि जब हमारे देश के राजनीतिक इतिहास, राजनीतिक काल का कभी इतिहास लिखा जाएगा तो आदरणीय मोदी जी की जो बहुत ही महत्वपूर्ण, महत्वाकांक्षी दो योजनाएं हैं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और ये क्या स्वच्छता, इन दोनों योजनाओं को प्राथमिकता पर मुझे लगता है कि स्वर्णिम अक्षरों में लिखना चाहिए, क्योंकि जो भी सरकार आज तक बनी है उसने केवल गाँव में जाकर लोगों को ठगा है। उसने कहा है, हमारी इससे पहले उत्तर प्रदेश की सरकार की मैं चर्चा करूँ तो केवल नकल कराकर विद्यार्थियों को पास किया जाता था। आज 12 लाख विद्यार्थियों ने परीक्षा छोड़ी है। इसका इसका जिम्मेदार कौन है, इस पर भी चर्चा होनी चाहिए गाँव स्तर पर। और गाँव के लोग जो स्वच्छता और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ दो योजनाओं का जो मैं चर्चा कर रही थी, आज गाँव के लोग इस चीज़ को स्वीकार कर रहे हैं कि ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार केवल सरकार बनाने के लिए राजनीति नहीं करती है, ये समाज बनाने के लिए भी राजनीति करती है, क्योंकि इन योजनाओं में कोई पैसा नहीं लग रहा था, लेकिन फिर भी आखिर किसी भी देश के प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री का ध्यान इस ओर आकृष्ट नहीं हुआ कि हमारे देश में जो लिंगानुपात के अंतर के कारण जो भयानक संकट आने वाला है उस ओर कौन चिंता करेगा। हमारे आसपास के वातावरण जो गंदा रहता है, शौचालय के लिए किसी ने प्रेरित नहीं किया कि हमारी बहन बेटियाँ खुले में शौच ना करें, स्वच्छ रहें, साफ सुथरी रहें, इससे वातावरण ठीक रहेगा और हमारा स्वास्थ्य भी ठीक रहेगा। योग दिवस घोषित किया 21 जून को, एक बड़ा कंसेप्ट लेकर देश के प्रधानमंत्री चल रहे हैं। मुझे लगता है कि अब गाँव का सपना जो दीनदयाल उपाध्याय जी के कंसेप्ट पर हमारे भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने देखा था, मुझे लगता है कि बहुत जल्दी हर घर को बिजली होगी। डेढ़ करोड़ घरों को कनेक्शन देने का लक्ष्य हमारी उत्तर प्रदेश की सरकार का है 2019 तक। 2022 तक एक बड़ा धन आवंटित किया है अपने बजट में। हम हर गरीब के सर पर छत देखना चाहते हैं। ऐसी तमाम गरीब कन्याओं का विवाह, अभी कई जनपदों में गरीब कन्याओं का विवाह हुआ, लक्ष्य तय हुआ है। हमारे यहाँ जैसे 475 का लक्ष्य है, तो गरीब कन्याओं का विवाह जब मुख्यमंत्री जी स्वयं कर रहे हैं, सरकार स्वयं कर रही है, तो मुझे लगता है कि आज गाँव के लोग जो चाहते हैं कि उनके खेत के लिए पानी मिले, उनके सर पर छत हो, उनकी शिक्षा की व्यवस्था हो, उनके स्वास्थ्य की व्यवस्था हो, और उनकी जो भी परेशानी है, चाहे वो बेटी के विवाह से लेकर बच्चों की शिक्षा तक हो, आज हमारी सरकार प्राथमिकता पर उन मूलभूत समस्याओं पर ध्यान दे रही है। इसलिए मुझे आपके समक्ष कहते हुए प्रसन्नता हो रही है कि गांव का जो सपना हम लोगों ने देखा था, आज वो निश्चित ही हम लोग साकार करने की ओर आगे बढ़ रहे हैं।
विधायक जी, एक चीज़ नई हुई है कि प्राथमिक विद्यालयों में अंग्रेजी माध्यम से भी सरकार शिक्षा देने का काम कर रही है, लेकिन अंग्रेजी माध्यम की शिक्षा को देने के लिए शिक्षकों की बहुत कमी है अभी।
देखिए, हमारे यहाँ हमारी सरकार ने कहा भी है कि हम बहुत शीघ्र ही शिक्षकों की भर्ती करेंगे। मुझे लगता है कि सारे अधिकारी जो हमारे ज़िले स्तर पर होने चाहिए, जैसे कि मैं इटावा का उदाहरण दे रही हूँ, हमारे इटावा ज़िले में अभी पंद्रह अधिकारियों की नियुक्ति नहीं है, पंद्रह पोस्ट खाली हैं, कार्यक्रम अधिकारी नहीं है, और विकलांग अधिकारी नहीं, ऐसे तमाम अधिकारियों की पोस्ट खाली और ऐसा हर जनपद में है, क्योंकि हर जनपद से आंकड़े आ रहे हैं। हर जनपद में डॉक्टर नहीं है, स्वास्थ्य केंद्र खुले हुए हैं लेकिन डॉक्टर उपलब्ध नहीं है, स्कूल खुले हुए हैं लेकिन शिक्षक उपलब्ध नहीं है। और हमारी सरकार प्राथमिकता पर शिक्षकों की भर्ती, डॉक्टरों को आगे लाना और डॉक्टरों को उनकी नियुक्तियों को प्राथमिकता देना, इन तमाम विषयों पर सरकार गंभीरता से विचार कर रही है और मुझे लगता है कि बहुत जल्द इन समस्याओं से उत्तर प्रदेश को निजात मिलेगी।
कई जगह हमने जनप्रतिनिधियों से बात की, जिस तरह से हम आपसे बात कर रहे हैं, तो कुछ लोगों का ये भी कहना था कि जो चिकित्सक हैं वो गांव में चार्ज लेना नहीं चाहते हैं, तो उनके लिए क्या सरकार ऐसी व्यवस्था करेगी कि वो गांव की तरफ जाने के लिए तैयार रहें?
देखिए, आज हमारे जो भी जनप्रतिनिधि हैं, हम सब हर सीएससी केंद्र पर, हर पीएससी केंद्र पर हम लोगों को निरीक्षण करने का अधिकार है। हम लोग निरीक्षण करते हैं और सीएमओ के द्वारा हमारे जहां पर भी सीएससी पीएससी केंद्र पर चिकित्सक उपलब्ध नहीं होते या स्टॉक के हिसाब से दवाइयाँ नहीं मिलती, मैं तो कहती हूँ कि पहली बार जो रेबिस इंजेक्शन होता है, जो कुत्ते के काटने वाला, जिसको गांव के लोगों को बहुत ज़रूरत होती है, वो पहली बार हमारे चिकित्सा केंद्र पर उपलब्ध है और उसकी बड़ी मात्रा में उपलब्धता है। इसलिए सरकार हर छोटी से छोटी समस्या को गंभीरता से ले रही है और उसके निराकरण के लिए पूरा मन से प्रयास कर रही है।
अभी बजट भी पास हुआ, काफ़ी कुछ पैसा गांव के लिए बताया भी गया, सौ करोड़ रुपया लगभग किसानों के खाद के लिए भी आया है उसमें। इसके अलावा सरकार क्या सोच रही है ताकि किसान उन्नत हो सके, पंचायतें सशक्त हो सकें?
देखिए, अभी जो मैंने हाट बाजार की बात की थी, गांव में छोटे-छोटे से बाजार खुल रहे हैं, जिससे गांव के किसानों को वहीं पर वो यंत्र उपलब्ध होंगे जो उनके खेती में काम आ सकते हैं, उनको सब्सिडी मिलेगी। आज खाद और बीज उपलब्ध है। हम लोगों को ध्यान होगा कि पिछली सरकार में जब हम डीएपी और यूरिया के लिए अपने केंद्रों पर जाते थे तो हमको, हमारे किसानों को लाठियां खानी पड़ती थी और आप सबके माध्यम से पूरे प्रदेश की जनता जानती थी कि कितनी परेशानी है। लेकिन हमारी केंद्र की सरकार ने यूरिया को नीम कोटेड किया। आज हमारी डीएपी की उपलब्धता है हमारे क्रय केंद्रों पर, हमारी यूरिया की उपलब्धता है और खाद और बीज बराबर उपलब्ध हैं और उपलब्ध ही नहीं है, सस्ते दरों पर उपलब्ध हैं और अच्छे-अच्छे बीज बाहर से हमारी सरकार उनका प्रयोग कर रही है, लाकर हमारे किसानों को उपलब्ध कराने का, जिससे हमारे किसानों की उपज बढ़े, उनकी मृदा परीक्षण हो रहा है। सबसे ज़्यादा ये जो योजना हमारी सरकार की है कि हम मृदा मृदा परीक्षण, हम भूमि का परीक्षण कराएंगे और हमारी भूमि में कौन सी चीज़ उप-, उपयोग में लाई जा सकती, कौन सी चीज़ पैदा हो सकती है, कौन सा अनाज पैदा हो सकता है, उसके लिए मृदा परीक्षण के माध्यम से हम भूमि का परीक्षण भी करा रहे हैं और ये जानकारी कर रहे हैं कि हमारी ज़मीन में किस जगह पर किस की कमी और उसको ऊर्जा देने का काम हम लोग कर रहे हैं। तो हर स्तर पर प्रयास हो रहा है और मुझे पूरा विश्वास है कि 2019 के बाद आते आते 2019 हम किसानों की आमदनी को दुगना करेंगे। गन्ना किसानों का भुगतान हमारी सरकार ने किया। पहली बार गेहूँ खरीद केंद्रों पर बड़ी मात्रा में गेहूँ की खरीद हुई, धान की खरीद हुई। हम आलू को भी अपने प्रदेश से बाहर ले जाने का प्रयास कर रहे हैं, तो इसलिए हम आलू के किसानों को भी राहत देने का काम कर रहे हैं। एक बहुत अच्छा काम हमारी सरकार ने किया, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट। तो हर ज़िले में कोई ना कोई उपलब्धि हर ज़िले की होती थी और वो कहीं ना कहीं गायब हो गई थी। जो छोटे छोटे लोग अपने छोटे छोटे रोजगार के माध्यम से, जैसे आगरा का चमड़ा है, पेठा है और फिरोजाबाद की चूड़ी है, हमारे यहाँ इटावा में आलू बहुत होता है, लेकिन कोल्ड स्टोरेज चौवन होने के बावजूद भी उनकी इतनी क्षमता नहीं है कि पूरा आलू उनमें एडजस्ट हो जाए या पूरा आलू खपत हो जाए। तो उस आलू को अगर बाहर ले जाया जाएगा तो मुझे लगता है किसानों की आय आय दुगनी होगी। और जो हमने कहा था कि हम सबका साथ सबका विकास करेंगे, हमने ये भी कहा था कि सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया, यानी सारे लोग सुखी रहें, सबका कल्याण हो, और उसमें हमारा किसान, गरीब, महिलाएँ सब आते हैं और हमारी सरकार प्राथमिकता पर इन सब के लिए काम कर रही है।
विधायक जी, एक चौदहवें वित्त का जैसे मामला सामने आया, चौदहवें वित्त में ग्राम पंचायतों के लिए धनराशि जा रही है, लेकिन ब्लॉकों में चौदहवें वित्त के धनराशि का मतलब हिसाब किताब रखने के लिए अभी तक किसी व्यक्ति की नियुक्ति नहीं हो पाई।
देखिए, सरकार उस विषय पर विचार कर रही है। मुझे लगता है अति शीघ्र ही ये व्यवस्था को हमारे जिलाधिकारियों के माध्यम से सुनिश्चित किया जाएगा। लेकिन एक और बहुत अच्छा काम हुआ, इतनी सरकार की उपलब्धियाँ कि मैं आपको डेढ़ दो घंटे बता सकती हूँ। हमारी सरकार ने वन विभाग के जो हमारा वन विभाग है, उसने पेड़ों के माध्यम से उसने कहा कि हम ज़मीन को हरा भरा करना चाहते हैं, जिससे पेड़ लगेंगे, पेड़ों से हमको लाभ भी होगा, हमारी ऑक्सीजन, हमारा वातावरण भी शुद्ध रहेगा। और उन्होंने कहा कि हम किसानों को, हमारे जो ग्राम पंचायतें हैं, उन ग्राम पंचायतों को जो पैसा दिया जा रहा है उसकी बराबर मॉनिटरिंग हमारे जिलाधिकारी स्तर पर हो रही है। अभी जैसे सफाई का कार्यक्रम चल रहा है तो हमारे जिलाधिकारी कई गाँव में गए, हम लोग साथ में गए और निरीक्षण के दौरान देखा कि कहाँ पर हमारी नाली को, नालियाँ बंद हैं, चौक हैं, कहाँ पर हमारी गली टूटी हुई है, कहाँ से हम पानी को बाहर निकाल सकते हैं। तालाब की ज़मीनों पर लोगों का कब्जा है, पिछली सरकार के दबंग लोगों का, उन ज़मीनों को खाली करा रहे हैं, गांव में तालाब बनवा रहे हैं जिससे पानी इकट्ठा हो सके और हमारे जानवरों को और वो पानी कहीं खेती में भी उपयोगी हो। छोटी छोटी से अभी हमारी सरकार के द्वारा बीज भेजे गए थे, जैसे चुकंदर का बीज, गोभी का बीज, पालक का बीज। तो उन्होंने, उनका कंसेप्ट है कि गर्भवती महिलाएं जो बाहर से नहीं ला सकती हैं, लेकिन वो उनके कच्चे घर में अपनी छोटी सी एक किचन में एक क्यारी बनाकर और इन सब्जियों को पैदा करके और वो प्रोटीन, आयरन सारी चीज़ें वहाँ पर उपलब्ध करके अपना स्वास्थ्य का ख्याल रख सकती हैं। तो मुझे लगता है इससे ज़्यादा बेहतर पंचायत स्तर पर कोई काम नहीं हो सकता। चौदहवें वित्त की भी आपने जो चर्चा की है, मुझे लगता है कि उसका भी बहुत शीघ्र निराकरण होगा और किसी की जिम्मेदारी नियुक्त की जाएगी। लेकिन जो प्रधानों को पैसा जा रहा है उसकी मॉनिटरिंग भी हमारी सरकार ठीक ढंग से कर रही है।
ब्लॉक की जब हम बात करते हैं तो वहाँ पर जो सचिव होता है ग्राम पंचायत का, वो ऐसे मान लीजिए कि सरकार और ग्राम पंचायत के बीच की कड़ी है, लेकिन इस समय मौजूदा स्थिति की अगर हम बात करें तो एक एक सचिव के पास में 10-10, 12-12 गांवों का चार्ज है, जबकि नियमानुसार एक गांव के लिए एक सचिव होने की जरूरत।
ऐसा मेरे पास कोई इसकी प्रमाणिकता की जानकारी नहीं है कि बारह बारह का चार्ज है, हमारे यहाँ तो ऐसा नहीं है। अब अगर कहीं है, किसी ज़िले की ऐसी कठिनाई है तो मैं उसके विषय में मुझे जानकारी नहीं, लेकिन एक सचिव के पास अगर एक या दो ग्राम पंचायत का भी भार होगा तो मुझे लगता है कि इतनी ज़्यादा ऊपर के अधिकारियों से उसकी मॉनिटरिंग हो रही है कि सचिव कुछ गड़बड़ नहीं कर सकता और वो जो भी काम सरकार की योजनाएँ हैं ठीक से, क्योंकि आपने जैसा कहा कि वो बीच की कड़ी है, ये बात सही है कि ग्राम प्रधान ही और सचिव हमारे ग्राम प्रधान और सरकार के बीच में जो सचिव है वो पूरे हमारे विकास की धुरी है और उसके बिना विकास संभव नहीं है।
काफ़ी जगह पे हम गए थे, पता चला।
तो मुझे लगता है कि सचिव काम ठीक से कर रहे हैं और अगर उनके पास कोई ओवरलोड है तो सरकार उसकी भी व्यवस्था करेगी, ऐसा मुझे विश्वास है।
विधायक जी, आपके विधानसभा क्षेत्र के ग्रामीण क्षेत्रों में जो आपके द्वारा काम कराए गए हों, वो हमारे चैनल के माध्यम से वो बताएं।
देखिए, मैंने बहुत ही प्राथमिकता पर हमारा एक बसरेहर ब्लॉक है, काम तो बहुत कराए गए हैं, लेकिन जो जनता के मन में था कि इटावा की विधानसभा जीतने के बाद हमारी विधायक हमारी जो ज़मीनों पर कब्जा, उन ज़मीनों को खाली करवाएंगे। मैंने बसरेहर ब्लॉक के अंदर सर्वाधिक ज़मीन जो दबंगों के कब्जे में थी उसको खाली करवाने का काम किया। पहला काम तो मेरी प्राथमिकता पर यही था और मैंने यही किया। और दूसरा, हमारे यहाँ से जो हैंडपम्प दिए गए हैं, लाइटें दी गई हैं, हमने कई सड़कें भी स्वीकृत की हैं, हमने कई गाँव में, मैं गांव के नाम लेकर आपको बता सकती हूँ, हमने बारात घर दिए हैं, हमने यहाँ से एक इलेक्ट्रिक शब्दाग्रह भी हमारी जमुना जी के किनारे एक स्वीकृत कराने का काम किया। हमने एक मिनी स्टेडियम बड़पुरा ब्लॉक में स्वीकृत कराया, एक चकन नगर में स्वीकृत हुआ। हमने फूड प्रोसेसिंग प्लांट के लिए केवल फाइल ही नहीं दी है, उस फाइल में पूरी तैयारी के साथ अपनी विधानसभा क्षेत्र से पांच ज़मीनें निकलवा कर, और मैं ज़मीन के, क्योंकि ज़मीन की कठिनाई होती है, कोई भी उद्योग लगाने के लिए सबसे पहले सरकार की ये कठिनाई होती है कि ज़मीन कहाँ से आएगी, तो हमने वो ज़मीन के सहित कागज़ अपनी आदरणीय योगी जन आदित्यनाथ जी को उपलब्ध कराए हैं। और ऐसे बहुत से काम हैं, जैसे कि हमारे यहाँ हम जब चुनाव जीते तो पिछली सरकार के कुछ ट्यूबवेल वगैरह बचे हुए थे, तो मैंने सर तीन दिन के अंदर और ट्यूबवेल पाँच छः ट्यूबवेल लगवाकर उनमें पानी चालू करा दिया। तो जनता खुश है और प्राथमिकता पर हमारे यहाँ हम काम करा रहे हैं। मुझे लगता है कि ये काम ठीक चल रहे हैं। अभी सबसे पहले हमारे यहाँ ये सामूहिक विवाह समारोह जो था वो इटावा में बहुत अच्छे से संपन्न हुआ। हमारी शादियां करीब डेढ़ डेढ़ लाख रुपए की एक एक शादी हुई, क्योंकि देने वालों के हाथ पीछे नहीं है, कोई लेने वाला चाहिए। सरकार ने पैंतीस हजार रुपए की योजना बनाई तो देने वालों को भी अच्छा लगा कि जब सरकार इतना सोच रही है तो हम भी जो सक्षम है उन लोगों ने भी बहुत सहयोग किया। और बहुत अच्छी अभी हमारे यहाँ बावन शादियाँ संपन्न हुई और आगे भी 475 का टारगेट। तो ऐसे हमारी विधानसभा में बहुत अच्छा काम चल रहा है और सारे क्षेत्रों में अभी कल ही हमने बड़पुरा में एक 40 दुकानों के हाट का उद्घाटन किया। तो ऐसा पूरा काम हमारे यहाँ चल रहा है और हमारे यहाँ जो सरकारी योजनाएँ हैं वो मुझे कहते हुए बहुत अच्छा लग रहा है कि उनका काम बहुत ही शीघ्रता से और बहुत सुचारू रूप से हमारे यहाँ हो रहा है।
जब ग्राम पंचायत में राजनीति काफ़ी होती है, आप जानते होंगे, तो यहाँ अक्सर ये होता है कि जो आदमी ग्राम पंचायत में चुनाव हार जाता है वो दूसरे आदमी के पीछे लग जाता है जो जीत जाता है। इसमें नियम ये बताया जाता है कि शपथ पत्र के माध्यम से ही शिकायत होनी चाहिए, लेकिन आजकल एक रुपए के कागज पर शिकायत हो जाती है ग्राम प्रधान की, जो भी मौजूदा जनप्रतिनिधि होगा। लेकिन अगर वो शिकायत सही निकलती है तब तो उस पर जनप्रतिनिधि पर कार्रवाई होती है। अगर वो शिकायत झूठी पाई जाती है तो शिकायतकर्ता पे क्या सरकार एक्शन लेगी?
देखिए, अभी ऐसा तो अपने यहाँ कोई निश्चित कानून बना नहीं है कि शिकायतकर्ता पे कोई एक्शन लिया जाए, किसी भी उसमें नहीं बना है किसी भी धारा में। लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि ऐसा बहुत कम होता है, क्योंकि जो लोग शिकायत करते हैं उनको ये ठीक से जानकारी होती है कि हम एक चुने हुए जनप्रतिनिधि की अगर शिकायत कर रहे हैं तो हमारी भी कुछ गंभीरता है। जो लड़े हुए लोग हैं वो ऐसा झूठ करते नहीं, अगर फिर भी करते हैं तो निश्चित ही जांच होती है और जांच के बाद कार्रवाई होती है।
तो ये थे इटावा सदर से विधायक सरिता भदौरिया जी, जिन्होंने ग्रामीण बातों पर हमसे चर्चा की और सभी बातों को बड़े विस्तार से रखा। आने वाले समय में भी हम ये उम्मीद करेंगे कि विधानसभा में ये गांव और देहात की बात को आगे उठाएंगे और गांव की तरक्की के लिए अपने स्तर से प्रयास करते रहेंगे। ABPS न्यूज़ के लिए अजय प्रताप सिंह, लखनऊ।